तथागत बुद्ध ने अमृत पद के बारे में क्या कहा? धम्मपद में सहसवग्गों में गाथा है, जो अमृत पद को नहीं देखता, उसके सौ वर्ष जीने की अपेक्षा उसका एक दिन जीना श्रेष्ठ है, जो अमृत पद को देखता है। अमृत पद निर्वाण है, जो आत्मलीनता है। बुद्ध वचन के अनुसार अतनोगति है, जब मन सारे प्रपंच से पूर्ण अनासक्त होकर आत्मलीन हो जाता है, तब यह अमृत पद की प्राप्ति होती है। इस दशा में पहुंचकर ही मनुष्य के मन की आग बुझती है। इस दशा को नहीं पाया तो समझो मनुष्य ने निर्वाण को नहीं देखा है, उसका अनुभव नहीं करता है तो उसका सौ वर्ष जीना किस काम का है। परंतु जो मनुष्य अमृत पद को देखता है, उसके चित्त से प्रपंच उतर गया है और जो निरंतर आत्मरत है, आत्मलीन है, उसका एक दिन का जीना श्रेष्ठ है। नमो बुद्धाय।